दोस्तों, जब आप मार्केट में काम करते हो ना तो मार्केट में एक बात ध्यान रखना, जब भी कभी news आती है ना तो टेक्निकल इंडिकेटर्स फेल हो जाते हैं कुछ समय के लिए। बाद में वो पीछे की हिस्ट्री को प्री कैलकुलेट करके आपको फ्यूचर बताने की कोशिश भरपूर करते हैं। आज की बात की जाए तो आपको मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ। स्क्रीन पर आप देखोगे तो अभी रात के ग्यारह बजकर बावन मिनट हो चुके हैं एंड जो ट्रेड मैंने आज डाली है वो वेनसडे में डाली गई है। सिंपल ट्रेड, ट्रेंड के साथ में ना जाकर news बेस्ड होते हुए डाउन ट्रेंड पर ट्रेड डाली गई। ट्रेड के अंदर 10 पैसे का टारगेट अचीव करना होता है, उसी हिसाब से यहाँ पे टोटल कह सकते हो पच्चीस सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट यहाँ पे दिखाई देगा। जो पचास रुपये है वो टैक्सेस एंड चार्जेस में कट जाएगा एंड टोटल मिलाकर यहाँ पर बोल सकते हो बहुत ही क्विक ट्रेड एग्जिट की एंड प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर लिया गया। ठीक है, नॉर्मल बात की जाए कि क्या-क्या चीज़ें की जाती है जब कभी news आती है। देखो दोस्तों, news आने पर पैनिक कंडीशन में मार्केट में बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कंडीशन बनती है कि पैनिक में एकदम से अपनी ट्रेड को हल्का सा लॉस में देखते ही वो वहां से लॉसेस देख के चुपचाप निकल जाते हैं। बट ध्यान रखने की बात यह है कि जब भी कभी नेगेटिव news आएगी, नेगेटिव news कहां पर देखनी है जरा उसको पहले मैं आपको समझा देता हूं कैसे देखनी होती है, क्या पीछे की ट्रेडिंग साइकोलॉजी रखी जाती है कि भाई क्या गेम प्ले किया जा सकता है, जरा एक बार वो समझ लो, आप खुद क्लियर कर जाओगे कि भाई ये प्रॉफिट निकालना ना एक ईजी ही वर्क है। यहाँ पर फोकस करना होता है कि भाई ट्रेंड क्या है, ट्रेंड के साथ में कर रहे हो बहुत अच्छा, और अगर कोई news आ रही है तो news कैसे पता करते हैं तो उसको ज़रा सा एक बार समझ लेते हैं। मैं आपको यहाँ पे क्या करता हूँ, ब्लैक स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ। यहाँ पर आकर प्रॉपरली ज़रा एक बार इन कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि ट्रेडिंग के अंदर जो news होती है वो कहाँ कहाँ से निकाली जाती है। दोनों तरीके की बात कर लेता हूँ। लाइक अगर मैं बात करूँ इंडियन मार्केट की, इंडियन मार्केट में जो हम काम करते हैं लाइक स्टॉक्स वगैरह की बात करें, या फिर बोल सकते हो जो हम forex market को यूज़ करते हैं, कौन कौन सी वेबसाइट होती है। देखो भाई, मेरा तो सिंपल सा फंडा है कि मल्टीपल चीज़ों के पीछे भागने से अच्छा है सिंपल चीज़ को एक चीज़ को फॉलो करो एंड उस चीज़ को पूरी तरीके से फॉलो करो कि हाँ भाई ये चीज़ काम कर रही है। यहाँ पर जो वेबसाइट है एंड यहाँ पर जो इंडियन मार्केट के जो मैं वेबसाइट यूज़ करता हूँ किसके लिए, अगर मैं बोलूँ आरबीआई की कोई भी पॉलिसी अपडेट होंगी या कुछ भी ऐसी चीज़ें अपडेट होंगी जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगी, वो कैसे पता करेंगे। इसी तरीके से forex market में जो भी चीज़ें लाइक news आती है या फिर एक पर्टिकुलर करेंसी के बारे में हम पता करना चाहते हैं तो वो कैसे पता करेंगे, ज़रा इसके बारे में प्रॉपरली देख लेते हैं। इसके लिए हमें ध्यान रखना है कि जो वेबसाइट हम लोग यूज़ करने वाले हैं उस वेबसाइट को प्रॉपर वे में फॉलो किया जाए। क्यों? रीज़न बड़ा सिंपल सा है, अगर हम एक ही चीज़ के लिए मल्टीपल चीज़ों को फॉलो करने की कोशिश करेंगे then हम उसके अंदर अच्छे नहीं बन पाएंगे। ये सिंपल सा रूल इंप्लीमेंट होता है। जैसे मान लीजिए मैं बात करूं फोरेक्स की बात करूं तो मैं फोरेक्स के लिए जो इंपॉर्टेंट news होती है प्लस इंडिविजुअल news होती है। आप कहेंगे क्या बोल रहे हो, एक तो news आ गई, एक इंडिविजुअल news का क्या मतलब है। देखो भाई, अगर मैं बोलूं आपको यूएसडी आईएनआर की बात की जा रही है तो मैं चाहता हूं इंडिविजुअल, लाइक जो मेरा यूएसडी का इंडिविजुअल पेयर है ना, लाइक कह सकते हो, उसके बारे में मुझे डिटेल समझाओ। इसी तरीके से मैं बोल सकता हूं जैसे मेरा यूरो आईएनआर है तो उस पर्टिकुलर news को बताओ जो यूरो के ऊपर इंपैक्ट डालती हो। ऐसे ही मैं बोलूं तो जीबीपी की बात करें तो जीबीपी आईएनआर की जब बात की जाएगी तो भाई कॉमन सी बात है, अगर जीबीपी ग्रो कर रहा है तो जीबीपी ग्रो करने का मतलब क्या होगा, आईएनआर खुद ब खुद कमजोर हो जाएगा। ये चीज हमें फोकस करनी है, किसी एक की news को इंपैक्ट पे देख लो, कि उसका क्या इंपैक्ट आता है। अब ये पता कैसे करें, इसके लिए हम लोग एक वेबसाइट को यूज करने वाले हैं जिसका नाम है फोरेक्स फैक्ट्री। क्लियर, यहाँ पे हम गए, इसका ऐप भी आता है, फोन के थ्रू भी इसको कंटिन्यू कर सकते हो, बट मैं इसको वेबसाइट पे ज्यादा यूज करता हूँ क्योंकि देखना ही एक बार होता है, कोई यहाँ पे पीएचडी थोड़ा ना करनी है कि पूरे टाइम बस इसी के ऊपर बैठे रहे। मैंने इसको खोला, खोलने के बाद में कुछ ज़्यादा चीज़ें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं आती। यहाँ पे मैंने आया, आने के बाद में ये फिल्टर करके ऑप्शन आ रहा है, मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। ये फिल्टर करके आप ऑप्शन देखो, ये देखो यहाँ पे फिल्टर लिखा आ रहा है, कॉमन सी बात है। इस पर्टिकुलर जगह पर मैं क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही मेरा यहाँ पे विंडो ओपन होने वाली है। अब क्या है, यहाँ पे दिखा रहा है कि क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, उस चीज़ को दिखाया गया है कि भाई रेड के ऊपर हाईली इंपैक्ट वाली चीज़ होती है, यहाँ पे देखा जाएगा तो मीडियम इंपैक्ट वाली चीज़ होती है, यहाँ पे देखा जाएगा तो भाई लो इंपैक्ट वाली चीज़ होती है। और ये जो है इसका कोई खास इकोनॉमिकल कोई चीज़ होगी तो वो चीज़ नहीं है, इसको हटा देंगे तो कॉमन सी चीज़ है, इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। बाकी रही ये सारी चीज़ें ओके। अब मैं चाहता हूं भाई मैं काम करता हूं यूएसडी आईएनआर में, आप खुद कॉमन सेंस लगाओ, अगर मैं सारी चीज़ों को फॉलो करने बैठ गया तो मेरा तो हो गया काम। क्यों? मैं पूरी चीज़ें फॉलो करता रहूंगा, इतने सारे पेयर्स हैं, किस किस की news को देखूंगा, किस किस को एनालाइज करूंगा, मेरा यहाँ पे कह सकते हो बहुत ज़्यादा टाइम बर्बाद हो जाएगा। मैं वो चीज़ नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ भाई शाम के समय या रात के समय जब भी मुझे टाइम मिलता है अपने फ़ोन में ऐप खोल लो या तो या फिर वेबसाइट को खोल लो। और कॉमन सी बात है, अब यहाँ पर असली गेम क्लियर यहाँ पे होगा क्या, मुझे ये वाला नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए। अगर मैं इन चारों में काम कर रहा हूँ, लाइक ये चार में, तो चारों को रख सकता हूँ, बट मेरे लिए फोकस है अभी यूएसडी आईएनआर के ऊपर, तो मैं यूएसडी को रखता हूँ और कॉमन सी बात है इसको फिल्टर कर देता हूँ। तो अब जो भी news होंगी वो केवल यूएसडी बेस्ड जितनी भी news होगी ना वही यहाँ पे दिखाई देने वाली है। अब आप यहाँ पे देखो, जैसे ये कुछ यहाँ पे चीज़ें हुई हैं अभी, लाइक यहाँ पे ये आ चुके हैं रिजल्ट, अभी ये आने बाकी हैं जो वापस नीचे की तरफ आपको दिख रहे हैं। अब मान लो ये था, यहाँ पे दिखाया गया, मुझे केवल कुछ नहीं करना, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ध्यान रखने वाली बात है, बहुत सारे लोग क्या करेंगे इसमें ना बाबा बनने की कोशिश करेंगे। बाबा मीन्स कि भाई ये होता क्या है, कैसे इसके अंदर काम किया जाता है, क्या होता है, कब आता है, कब रिलीज होगा। ये फालतू की चीजें करने से कुछ नहीं होने वाला, इससे पैसे नहीं आते। हमें फोकस करना है भाई कि जो news आई है, जो यहाँ पे प्रिडिक्शन किया गया, ये प्रिडिक्शन करता कौन है? जो बड़े इंस्टीट्यूशंस होते हैं, लाइक कह सकते हो जो बैंक्स होते हैं, वो लोग यहाँ पे प्रिडिक्शन करते हैं कि भाई ये चीज होनी चाहिए इतनी और आती है इतनी। अब यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ, आपको ज्यादा पीएचडी करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे, ये देखो यूजुअल क्या इफेक्ट पड़ सकता है। अभी actual greater than forecast is good for currency. अगर ये बोला गया था कि इतना आना चाहिए, आया ये इतना, तो ये अच्छा हुआ इस पर्टिकुलर करेंसी के लिए। अब यहां पर कॉमन सेंस लगाओ, जब यूएसडी मजबूत होगा इसका मतलब क्या होगा? अगर मैं यूएसडी आईएनआर की बात करूंगा, क्या बताया जाता है कि अगर अभी 80 चल रहा है और अगर हमारा आईएनआर मजबूत हुआ तो हमें कम पैसा चुकाना पड़ेगा। कैसे? हमें यहाँ पे 79 रुपीज चुकाना पड़ेगा पर डॉलर। बट अगर यूएसडी के लिए अच्छी news आई है तो चांसेस है कि अब ये ऊपर की तरफ चलना चालू कर जाएगा। क्यों? क्योंकि अच्छी news आनी चालू हो रही है भाई। अभी दो दिन पहले अगर आप देखोगे गिरने का कारण जो था वो खुला यहाँ पे कल का दिखाई दे रहा था। देख रहे हो क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या चीजें हुई, इस वजह से नीचे की तरफ लुढ़का और गिर गया तो गिर गया भाई, गिर जाना तो हमारा क्या जाता है, वो गिरा तो हमने बेचा।
वो उठेगा हम खरीदेंगे, सिंपल सा रूल है। वो साइडवेज पड़ा हुआ है भाई, तू पड़ा रहे, हम ऑप्शंस में गेम प्ले करेंगे। आपको गेम प्ले करना आना चाहिए, मुद्दा ये हो जाता है। गलती इस चीज की मत निकालो। अभी मुझे कुछ नीचे कमेंट था एक लास्ट वीडियो में, आ, वो बोलते हैं सर ये तो डाउन है, आप कहते हो बाय साइड पे तो हमेशा सेफ रहते हैं। अरे मेरे भाई तुम कुछ चीजें फोकस तो करो, news आई हुई है, news का इंपैक्ट नहीं आएगा क्या? अगर market केवल और केवल आपके बाय करते ही यूं सीधी लाइन में चलना चालू कर देगी तो यार ये तो दिक्कत की बात हो जाएगी ना। कॉमन सी चीज आती है, आपने अगर बाय किया है, ध्यान रखो अगर वो गिर गया तो आपके पास में दो चीजें होनी चाहिए। एक तो टाइम वैल्यू, मैं वीडियो में कई बार बता चुका हूं, एक होता है फंड। अगर ये दोनों चीजें हैं ना, लॉस करवा के दिखाओ। अगर कोई इंसान पांच लाख रुपए के फंड के साथ काम कर रहा है, मैं कोई यहाँ श्योरिटी नहीं दे रहा हूं, मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूं, मैं केवल एक आइडिया शेयर कर रहा हूं कि इतना नॉर्मली करता है। अगर कोई फाइव लाख के फंड के साथ काम कर रहा है और उसको बेसिकली कह सकते हो कि ट्वेंटी लॉट में काम करता है, थर्टी लॉट में काम करता है, तो भाई लॉस होने के चांसेस ना बहुत ही कम है। क्यों? वो बीस हजार लाइक बीस लॉट में काम कर रहा है तो कितने फंड यूज हो रहा है? केवल और केवल फोर्टी थाउजेंड रुपीज के फंड को वो इंसान यूज कर रहा है, और फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड का फंड उसका कह सकते हो उसकी सेफ्टी के लिए खड़ा हुआ है। तो आपको क्या लगता है वो फोर लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज उसको लॉस कराएंगे? कॉमन सी बात है, उसने इसको यहां स्पेशली इसीलिए बिठा रखा है कि बेटा नुकसान नहीं होना चाहिए। मुद्दा यह है, अगर ये वाले पैसे जो काम करने गए हैं पैसे कमा कर ले आए तो बहुत अच्छा, तालियां। नुकसान हो जाए तो भाई आपको मैदान में उतरना है। ये साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट जिसने भी क्लियर कर लिया ना कि भाई मुझे अपने फंड के साथ में गेम प्ले करना है। देखो भाई मैं आपको साफ सुथरी बात बोलता हूं, आपको मैं ये चीजें सिखा रहा हूं ना, बता भी रहा हूं कि भाई आपको अपने फंड के साथ में प्ले करना है। अगर आपके पास फंड कम है तो कम ट्रेड करो, कम ट्रेड का मतलब क्वांटिटी कम रखो। आप प्रैक्टिस कर सकते हो कि कब कितना पैसा डालना पड़ता है। अभी news आई थी, गिरा गिर जाए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, कॉमन सी बात है। आज उन्नीस तारीख की बात की जाए तो यहाँ पे कुछ news है भी तो यहाँ पे कोई खास इंपैक्ट नहीं है। कॉमन सी चीज आती है तो डरने वाली कोई खास ऐसी बात भी नहीं है। अगेन देखिए, अगर कोई यहाँ पे चीज है लाइक बीस तारीख देखो, यहाँ पे कोई खास ऐसी news नहीं है, तो इक्कीस तारीख के भी यहाँ पे अपडेट कोई news आई नहीं है, तो कॉमन सी बात है। नेक्स्ट देखते हैं, कोई यहाँ पे अपडेट नहीं है, तीन से चार दिन का अपडेट चलता है यहाँ पे, तो उसको हम फॉलो कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगर कोई इंसान इस चीज को भी नहीं देखना चाहता तो भाई आप ट्रेडिंग ही क्यों कर रहे हो? यहाँ पे भगवान भरोसे थोड़ा ना काम हो रहा है। अब देखो यहाँ पे कोई ऐसी कोई खास news नहीं है, ठीक, जो पॉजिटिव news आई अच्छी बात है, एक पॉजिटिव आई इट्स गुड, अच्छी बात। अगर यहाँ पे रेड news होती तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा देखता कि भाई news वापस गिर सकता है थोड़ा सा, तो चांसेस हैं, गिर रहा है गिर जाए, मेरे लिए वो अच्छी बात होगी क्योंकि मैं उसमें डिलीवरी करके चलूंगा लॉन्ग टर्म के लिए। मैंने आपको हमेशा बोला यूएसडी आईएनआर बाय साइड पर क्यों सेफ है। हमारे देश की इकोनॉमिकल कंडीशन देखोगे, हमारे लोगों के काम करने का तरीका देखोगे कि जॉब करना पसंद करते हैं। बाहर के लोगों की बात की जाए <clears throat> तो कॉमन सी बात है भाई, वहां पे लोग बिजनेस करना पसंद करते हैं। तो इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के साथ में यूएसडी आईएनआर की वैल्यू आने वाले टाइम में हंड्रेड भी जाने वाली है, ये चीज़ सबको पता है। कोई कुछ नहीं कर पाएगा, आरबीआई भी कुछ नहीं कर पाएगी। मैं कहता हूँ राहुल गांधी भी अगर पीएम बन जाएंगे वो भी बेचारे कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये उनके हाथ की चीज़ ही नहीं है, ये चीज़ है आम जनता के हाथों की चीज़, कितना वो लोग व्यापार कर पाते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट यार माइंड में डालो, ये चीज़ ध्यान रखना। जो news आती है गिर रहा है ना, अच्छी बात है, तो गिर जा भाई, हम तुझे बेचेंगे।
ऊपर उठ रहा है, उठ जा भाई, हम तुझको खरीदेंगे। सिंपल कॉन्सेप्ट पे काम कर रहा हूं मैं, मैं यहाँ पर कोई रॉकेट साइंस नहीं है। देखा उन्नीस तारीख, ठीक है भाई, तो टेंशन की बात नहीं है। और बिना news के, बिना डाटा के कुछ नहीं होता, इस बात को ध्यान रखना। अभी की बात करूं जनवरी मंथ का जो एक्सपायरी है उसकी बात की जाए तो 81.50 के आसपास का सपोर्ट जोन हमें वहां पे काउंट हो रहा है। तो भाई वो काउंट हो रहा है तो वहां पे अगर हम कुछ काम कर रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं आती। रेजिस्टेंस होगा तो वहां पे शॉर्ट किया जाता है, सपोर्ट होता है तो वहां पे बाय किया जाता है। आप कोई बाय करने मत बैठ जाना, अपने रिस्क पे काम करना। मैं यहाँ पे कोई फाइनेंशियल एडवाइजरी आपको नहीं दे रहा हूँ, मैं तो वीडियो में केवल आइडिया शेयर कर रहा हूँ कि भाई ऐसे काम किया जाता है, रिस्क इन्वॉल्वमेंट रहता है इसके अंदर, आपके अपने रिस्क के ऊपर ट्रेड लेना। अगर आप कोई ट्रेड ले रहे हो, मैं यहाँ पे केवल आइडिया शेयर कर रहा हूँ कि मैं ऐसे काम करता हूँ और आप भी थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करो, दो दो तीन तीन लॉट के साथ में वो चीज करने की प्रैक्टिस करो। I wish ये फोरेक्स फैक्ट्री का लॉजिक समझ में आ गया होगा। अब इसी के साथ में ना एक और चीज होती है, अगर हम बात करें आरबीआई की, आरबीआई की जो news आती है वो मुझे कहां पे दिखाई देती है, वो बोल सकते हो मनी कंट्रोल की बात की जाए, मनी कंट्रोल जो है यहाँ पे हमें दिखाई दे जाती है। जो news सेक्शन होता है उसके अंदर हम इजीली जाकर अपना फिल्टर लगा सकते हैं। उसी तरीके से आप मनी कंट्रोल पे भी काम कर सकते हो। अब इसी के साथ में भाई I wish कि मैंने ये बात तो क्लियर कर दी आपको कि आपको कौन सी वेबसाइट देखनी है फॉर फॉरेक्स। भाई मैं यही देखता हूँ, काफ़ी सारे लोगों को अगर कंफ्यूजन होना कुछ और बता रहा है, मैं ये चिंदी चोरी नहीं करता, कॉमन सी बात आती है। सिंपल चीज़ें मैं खुद फॉलो करता हूँ और सिंपल चीज़ें ही होती हैं। अब काफ़ी सारे लोग बोलेंगे फोरेक्स फैक्ट्री यार ये तो ऐसा करके हुआ वैसा हुआ, कुछ नहीं होता। फोरेक्स फैक्ट्री मैं खुद यूज़ करता हूँ इसलिए आपको बताता हूँ। दूसरी चीज़, इंडियन मार्केट की आरबीआई की news के लिए कोई इंपैक्ट तो नहीं आया, कुछ यहाँ पे रेपो रेट वगैरह में कोई डिक्रीजमेंट इंक्रीजमेंट तो नहीं किया, उसके लिए मैं मनी कंट्रोल यूज़ करता हूँ। कॉमन सी बात आती है, इन दोनों का ऐप आता है, फ़ोन में डालना चाहो डाल लो, बाकी आपकी पर्सनल चॉइस होती है। बाकी गेम प्ले करना है एनएसई की वेबसाइट के साथ में कि डाटा क्या बोलता है, कॉमन सी बात आती है। बाकी गेम प्ले करना है मनी को मैनेज करते हुए कि भाई मेरे पास जितना फंड है उसके हिसाब से मुझे वर्क करना है। प्लस टाइम वैल्यू की बात की जाए तो हमारे पास होती ही होती है। टेंशन लेकर काम नहीं करना है, इस चीज़ को मैं आपको बताना चाहूँगा। ज़्यादा टेंशन लेकर काम किया तो कोई मज़ा नहीं आने वाला। और ये स्पेशली Currency market की जब बात की जाती है ना यार, उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाला है जो लोग जॉब करते हैं, जो लोग कह सकते हो कॉलेज स्टूडेंट है, because यहाँ पर आप ऑप्शन सेलिंग भी कर सकते हो, आप यहाँ पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो। पैसा आपको बहुत ही कम लग रहा है तो टेंशन की कोई बात नहीं आती। मैं जानता हूँ कॉलेज स्टूडेंट के पास में अगर दस हज़ार रुपये हैं तो वो दस हज़ार में बेसिकली कह सकते हो क्या करेगा, बट वो यहाँ पर एक छोटा सा अमाउंट के साथ में काम करेगा तो दस हज़ार रुपये अगर उसने सौ रुपये भी कमाए ना तो उसको पता लगेगा कि सौ रुपये की कमाई की कैसे जाती है, और पैसे ने पैसे को कमा कर दिया, ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक साइकोलॉजिकल कॉन्सेप्ट समझना। I wish की बातें मैंने समझा दी आपको प्रॉपर वे में। अगर फिर भी किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है ना तो nine eight three seven four eight two eight nine zero एक नंबर ये है, इस पर आप मैसेज कर सकते हो। दूसरा नंबर है eight zero seven seven five two one zero four three, ठीक है। इन दोनों नंबर पे आप मैसेज कर सकते हो। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी पूरी डिटेल दे रखी है, ठीक। यहाँ पर आप मैसेज करके अपने क्वेश्चन को पूछ सकते हो। मैं या मेरी टीम मेंबर जिसको भी टाइम मिलेगा आपको प्रॉपर वे में जवाब दिया जाएगा। प्लस अगर आप चाहते हो जुड़ना तो Discord सर्वर की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ही दी है, वीडियो को देखना नीचे जाके क्लिक करके। आपको अगर ये बात समझ में आई हो जो मैं बात बोलना चाहता था, बिल्कुल सिंपल चीज़ है यार, इसमें कोई रॉकेट साइंस में ना खुद यूज़ करता ना मैं किसी को कुछ ऐसा यूज़ कराने की कोशिश करता। मुद्दा है काम करने का तरीका, बस ये चीज़ आ जाती है कि हम उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं या नहीं करते, सिंपल सी चीज़ आ जाती है। तो अगर आपको बातें समझ में आई तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, और अगर कोई भी दिमाग में कोई क्वेश्चन या फिर कोई कमेंट आया नीचे कमेंट करके बता सकते हो। इसी के साथ आज की वीडियो बंद करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर एंड कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट टॉपिक को।